हेलो स्टुडेंट्स बाल मनुविज्यान के इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है आज बाल मनुविज्यान का हमारा आठवा लेक्चर है पिछली कक्षा में हम समावेसे सिक्षा से सम्बंदित प्रश्णों को देख रहे थे और आज हम ब्रेल लिपी को समझेंगे सबसे प ब्रेल लिपी क्या होता है आज यह देखेंगे समाने तब ब्रेल लिपी नेतर हीनों के लिए जाना जाता है और इसके पीछे लुइस जी का नाम जाना जाता है कहा जाता है कि जब वो तीन वर्ष के थे तो उनके साथ इंगटना घटी थी वो अपने पिता पिता जी उनके काम करा करते थे वो घोडे का नाल बगएरा बनाने का काम करते थे तो उनके कारशाला में कुछ नुकीले औजार रखे और उस उप्चार के बाद infection फैलने लगा और वो अपने आँग की रोशनी खो चुके थे, धीरे धीरे दूसरे आँग की रोशनी भी जा चुकी थी, इस प्रकार वो अपने दोनों आँग की रोशनी खो चुके थे, तब भी वो कहा जाता है कि प्रतीभा के धनी थे, वो कारे में लगे रहे, काम करते रहे एक वक्त आया जब उनका Paris Blind School में admission हुआ Paris Blind School में admission हुआ और वहीं से उनकी ब्रिल लिपी की सुरुवात मानी जाती है, कैसे? कहा जाता है कि एक time पे Francis के कोई सेना अधिकारी आये हुए थे उन्होंने अपनी night script जो रात को use किया जाता था पत्र उसके बारे में बताये वो night script जिसमें समान्यता 12 बिंदों का प्रियोग बताये थे वोई जिसका प्रभाव Lewis पर पड़ा और उन्होंने इस पर काम करना सुरू कर दिया Lewis क्या कि ये 12 बिंदों की जगा में हम कुछ important points देखते है Braille पड़ती एक तरह की लिपी है जिसको विश्व भर में नेत्रहीनों को पढ़ने और लिखने में छू कर लाया जाता है वैभार में लाया जाता है आपका जो Braille लिपी है इसमें क्या किया जाता है अच्छरों को, सब्दों को आपका जो अंक होता है उसको क्या जाता है उभारा जाता है तो इसे बच्चा क्या करता है छू कर देखता है इस पड़ती का विश्कार 1821 में एक नेत्रहीन फ्रांसिसी लेखक लुई ब्रेल ने किया था यह अलग-अलग अक्षरों, संख्यां और विराम चिन्नों को दर्स आते हैं कहा जाता है कि लुई ब्रेल जब तक जीवित थे तब तक यह पंधती पूरे विश्व में विख्यात नहीं थी उन्हें माननेता नहीं मिली थी उनके मृत्यू के पश्यात इस पंधती को माननेता मिली थी इन्होंने इस पर बहुत महनत किया था काम किये थे संख्या हो, अक्षर हो या अंख हो तो इस पर वो यह दिन रात काम करते थे तब जाके आपका इस लिपी का क्या हुआ? अविश्कार हुआ आप देख सकते हैं यह कौन है आपके? लुइस ब्रेल जी है जो इस तरह का यह A है और यह 6 बिंदो आप कोई भी अक्षर देख लेजे इसमें सभी में क्या मिलेगा? आपको 6 बिंदो मिलेगा कोश्चन आता है कि ब्रेल ली पी में कितने बिंदों अगे बढ़ते है आप यह यह जो बिंदो देख रहे हैं यह इस तरह से ये क्या है आपके ब्रेल लिपी है इसमें क्या किया गया है उभारा गया है बिंदू को और इसे टच करके पढ़ा जा सके इसलिए इसका उपयोग किया जाता है ये बहुत ही महतपूर पंथती है ये भी एक प्रकार की भाशा है जो पूरे विश्व में विख्यास हो चुकी है जो नित्र हीनों के लिए बहुत महत्पूर हो चुकी है सवाल बनता है आपका question की world braille day कब मनाया जाता है तो याद रखिएगा 4 जन्वरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है एक्जाम यहां से आपका question कर सकता है तो याद रखिएगा पूरे विश्व में braille दिवस कब मनाया जाता है तो 4 जन्वरी को मनाया जाता है आगे देखते हैं braille leepy यह देखिए question बनके अभी हमने देखा अब तुरंत question आगे इसका braille leepy का प्रस्तावक है कौन है आपका? Charles braille? नहीं Lewis braille हाँ Lewis braille है अभी हमने देखा कि इन्होंने क्या किया था? Braille leepy का विश्कार किया बाकी तो इनका नाम ही नहीं आता तो यह क्या हो गए आपके? गलत हो गए तो answer क्या हो जाएगा? आपका second हो जाएगा आगे बढ़ते हैं यह कोन है आपके? लूई braille है याद रखेगा आज इन्हीं के बदौलत जो नेत्रहीन बालक है वो असानी से चीजों को पढ़ लेते हैं समझ लेते हैं पहले भी था ऐसा नहीं है कि पहले नहीं था पहले भी था लेकिन उस समय इनको बहुत ज़्यादा परिशानियां हुआ करती थी बहुत संघर्सों के बाद वे सीखते थे लेकिन आज वो असानी से चीजों को महसूस करते हुए छू कर समझ लेते हैं ब्रेल लिपी के बारे में निम लिखित कत्नों का अध्यान कीजिए देखिए आपके एक्जाम में इस तरह के सवाल बनते हैं पहला ब्रेल एक मोटे कागच पर डॉट्स उभरे हुए बिंदू बना कर लिखा जाता है बिल्कुल हम इमेज में देख रहे थे कि एक पेपर होता है जिसमें क्या किया जाता है अक्षरों को उभार कर लिखा जाता है यह लिपी आठ बिंदूओं पर अधारित होती है क्या यह आठ बिंदूओं पर अधारित होती है क्या नहीं होती है हमने देखा कि इसमें कितने बिंदू होते हैं आपके 6 बिंदू होते हैं 8 बिंदू गलत है तो आपके यह सेकेंड अगर गलत है तो सेकेंड कहां कहां मिल रहा है आपको यहां मिल रहा है और यहां मिल रहा है तो आपका option क्या हो जाएगा A सही हो जाएगा बिंदियों की पंक्तियों को एक नुकीली औजार से बनाया जाता है बिल्कुल एक नुकीली औजार के जरीए हम क्या करते हैं बिंदो को उभारते हैं उठी हुई बिंदी या उठी हुई बिंदियों पर उंगलियां चला कर इसे पढ़ा जाता है बिलकुल आपका A सही है आपका तीसरा सही है आपका चौथा सही है आपसन क्या हो जाएगा? आपसन A आप लोग के लिए एक महतपूर सुचना है जैसा कि हम देली देख रहे हैं तो अगर आप अभी भी हमारे प्री बैच में जुड़ना चाहते हैं साथ ही हमारा महिला परवेक्षक का जो बैच है जो महिलाओं के लिए बहुत ही महतपूर पोस्ट है तो ये कब से स्टार्ट हो रहा है आपके? 10 जनवरी, सॉरी 10 जुलाई से 10 जुलाई 2023 से ये बैच प्रारंब हो रहा है अगर आप महिला परवेक्षक में बहुत अच्छा करना चाहते हैं तो आप हमारे बैच को जोईन कर सकते हैं इसकी टाइमिंग सुबह 11 से 2 होगी इसके अलावा आप और भी ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो इस नंबर पे संपर कर सकते हैं व्यापम के जो अन्य एक्जाम है उसकी भी त्यारी शुरू हो चुकी है आपका CGPSC प्री का बैच प्रारंब हो चुका है आपके 19 जुलाई से प्रारंब होगा रजिस्ट्रेशन अभी भी चल रहा है जैसा कि इसमें लिखा है कि स्टार्टिंग के जो 50 बच्चे होंगे उन्हें special offer मिलेगा 21,240 के जगा उन्हें मात्र 9,999 में एक course दे दिया जाएगा तो आप चाहे हैं तो इसे join कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे संपर्क भी कर सकते हैं चलिए आगे देखते हैं वही बात है कि आपके लिए demo classes भी होगा और साथ मैं आपके लिए hybrid class भी होगे online class, offline class हर तरह का आप घर बैठे बैठे भी तैयारी कर सकते हैं साथ ही बाल मनुविज्यान यूटूब पर daily इसकी free of cost class चल रही है तो अगर जो भी आप बाल मनुविज्यान की class देखना चाहते हैं तो हमारे यूटूब पर देख सकते हैं इसकी class daily दी जा रही है चलिए, next topic है हमारा सीखने का model सीखने का model जो अपने आप में क्या है एक महतपूर model है क्यों सीखने का model का अर्थ होता क्या है होता क्या है तो इसका एक simply अर्थ देखिएगा सीखने का जो model होता है वो हमें सीखने की पधधती को बताता है कि हम कैसे सीख सकते हैं एक जो बच्चा होता है या एक समान्यमाना होता है वो तीन तरीके से सीखता है या तो रट कर सीखेगा या तो समझ कर सीखेगा या तो वो खोज विधी द्वारा सीखेगा तो ये तीन पधतिया होती है सीखने को model तो वही होता है जिसमें हम सीखने की कला को समझते हैं तो सीखने का ये model होता है ये आपके maths में अक्सर देखने को मिलता है क्योंकि ये maths pedagogy का एक topic था सीखने का model आपका examiner कहीं से भी सवाल उठा सकता है क्योंकि उसने क्या किया है बाल मनुविज्यान बस लिख दिया है बाल मनुविज्यान से आपके 10 प्रशन होंगे पर कहां से होंगे, कैसे होंगे question का level कैसा होगा उन्होंने कुछ नहीं बताया है तो हम सभी cover करते चलेंगे जिससे हमारा बाल मनुविज्यान को कोई भी प्रशन ना छूटे तो यह है आपका सीखने का model simply अगर आपसे पूछा जाए कि सीखने का model क्या होता है तो याद रखिएगा सीखने का model ऐसा model होता है जिसमें हम चीजों को किस प्रकार से सीखें या समझें यह हमें model बताता है सबसे पहले हम देखेंगे आपका यह आपका सीखने का model है अब देखिए यहाँ पर teacher है यहाँ पर कई बच्चे अब यह जरूरी नहीं है देखिए teacher तो एक है पढ़ाने वाली एक है किन्तू समझने वाले बच्चे क्या है अलग है यह अलग-अलग तरीके से चीजों को सीखते हैं तो यह अलग-अलग तरीके से सीखने ही आपका क्या होता है सीखने का model होता है सबसे पहले हम बात करेंगे सीखने का banking model important है सीखने का banking model से सवाल आपकी बनते हैं क्या होता है सीखने का banking model तो सीखने का जो banking model होता है सबसे पहले इसके नाम पर हम चाहेंगे कि इसका नाम banking model क्यों पढ़ा क्यूं? क्यूंकि इसका नाम banking model इसले पढ़ा bank जिस प्रकार होता है वैसे हम इसमें सीखते हैं अब कैसे सीखते हैं? आपका आपका banking model भी ऐसा ही होता है, इसमें आप जानकारी को एकत्रित करेंगे और जरुवत पढ़ने पर निकाल देंगे, कैसे जैसे आप किसी चीज को रट रहे हो, याद कर रहे हो, ठीक है, स्टोर करते जा रहे हो, ब्रेन में स्टोर कर रहे हो, लेकिन जब आप से पूछा जाता है, तो आप क्या करते हैं, उसे तुरंट तदकाल जवाब देते हैं, बताते हैं, तो आपका जो banking model होता है, वो bank की तरह होता है, कि आप इसमें पैसे का दृत करते हैं, जुरुवत पढ़ने पर निकालते हैं, तो वैसे आप रटते जाते हैं, याद करते जाते हैं, और model ये कौन है आपके पावलो फ्रेयर है ये इन्होंने क्या किया है banking model का सिध्धान दिया है चलिए पढ़ते हैं इनके बारे में पावलो फ्रेयर नाम याद रखिएगा एक सवाल बन गया यहां से ध्यान दिजेगा सिध्धा का banking model निम लिखित में से किसके लिए अक्षा है तो किसके लिए अक्षा होगा आपका देखे ध्यान से आंसर दिजेगा हमने देखा कि banking model क्या करता है इसमें हम bank की तरह पैसे को 71 करते हैं और जुरत पढ़ने पर बाहर निकालते हैं यह आपका banking model है इसमें हम ग्यान को 71 करते हैं और जुरत पढ़ने पर बाहर निकालते हैं अब सवाल बना आपका कि banking model निम लिखित में से किसके लिए अच्छा है सरजनात्मक सोच के लिए ज्यान की समझ के लिए ज्यान की प्राप्ति के लिए या इन में से कोई नहीं सरजनात्मक सोच तो नहीं हो सकता क्योंकि ये सरजनात्मक सोच की बात नहीं करता ग्यान की समझ इसमें ग्यान की समझ नहीं होती इसमें सिर्फ ग्यान इखटा करने की बात की जाती है तीसरा आपका ग्यान की प्राप्ति ये बिल्कुल सही है इसमें हम क्या करते हैं ग्यान की प्राप्ति प्राप्त करते हैं यहां ग्यान की प्राप्ति देखते हैं, तो यह clear हुआ आप लोगों को, चलिए आगे देखेंगे, सिच्छा का banking model इसके बारे में कुछ points देखेंगे, सिच्छा का banking model पाउलो फ्रेयर द्वारा इस्तमाल किये जाने वाला सब्द है, जिसका इस्तमाल pedagogy of the oppressed पुस्तक में किया गया है, मतलब एक book है, जिसमें banking model को क्या किया गया है, बताया गया है, तो कौन सी book है वो, वो है pedagogy of the oppressed पुस्तक, इसमें पारंपरिक सिच्छा पणाली का वर्णन और अलोशना करने के लिए किया जाता है, कहने का मतलब यह है, कि जो आपका banking model है, वो एक तरह का पारंपरिक सिच्छा भी है, क्योंकि इसमें हम बच्चों को क्या करते हैं, ग्यान एकत्र करने को बोलते हैं, तो यह इसमें क्या होता है, आपका ग्यान का स्रिजन या हम स्रिजनात्मा कारे या खोच करने का काम नहीं होता है, इसमें ग्यान को एकत्र करने का काम होता है, तो इसमें क्या गया है, आपके pedagogy of oppressed पुस्तक में, जो आपका model है, सीखने क कौन सा मॉडल, बैंकिंग मॉडल, इसकी अलोशना भी की गई है, कौन से बुक में, पेड़ागोगी आफ दॉपरिस्ट पुस्तक में, सिच्छा का बैंकिंग मॉडल एक दृष्टी कोर है, जो छात्रों को संग्रह करता की रूप में देखता है, बिलकुल इसमें छात्र क्य करता है, जिसमें सिच्छा को द्वारा ज्यान जमा किया जाता है, सिच्छा क्या करता है, ज्यान को जमा करता है, ये पावलो फ्रेड़े द्वारा एक विक्षित रूपक है, आपके पावलो फ्रेड़े का मानना है, कि पश्चिमी सिच्छा, सिच्छा को तानासा और छात् निस्क्री परविच्छक के रूप में देखती है बैंकिंग मॉडल ना एक वाकई में एक ऐसा मॉडल है जिसमें बच्चे के अंदर क्या होती है रशनात्मक जो बुद्धी होती है उसका विकास नहीं हो पाता इसमें छात्र को कोई मतलब नहीं होता इसमें उपयोग की जाने वली प्रमुक सच्छडिक नीतियां है या रण नीतियां कौन कौन सी है सिच्छक कथन अब ध्यान दीजिएगा इसमें पहला वर्ड लिख है सिच्छक कथन अब इमेज दोला समझेगा इसमें क्या करता है कि सिच्छक जो भी कहेगा उसे छात्र बिना समझे बिना सवाल किये क्या करता है बस एकत्र अगर सिच्छक ने बोला कि विश्व में ये ऐसा है वैसा है अगर वो कुछ भी बात बता रहे हैं जैसे सिच्छक हमेसा बात कहते हैं एक होती ही नब बच्चे से लिखवाते हैं, आपनो चलो, लिखो, तो बच्चा बस कॉपी में लिख रहा है, बाकि उसको कोई मतलब नहीं, बस उसको रटना है, दिमाग में ग्यान को अरजित करना है, तो यह क्या है, सिच्छक सबसे बड़ी बात किया है, कि सिच्छक इसमे कभी-कभी बच्चा नहीं भी लिखता है, उसे पढ़ाई क्या लगती है, बोर लगती है, बोज लगती है, वो पढ़ाई में टेस्ट नहीं दिखाता है, तो पहला हमने क्या देखा, पहला पॉइंट हम समझें, कि आपका जो बैंकिंग मॉडल है, उसमें उप्योग की जा बना बुना है, अगर चात्र को मिल जाएगा, कि आप ऐसा करो, तो चात्र वैसा करेगा, अगर आप उसे क्रिएटिविटी वाला काम नहीं दोगे, उसे खोजबीन करने का काम नहीं दोगे, उसे खुद से तर्क लगाने को नहीं कहोगे, उसे सोचने को नहीं कहोगे, तो चात्र निस्क्री रोप से हो जाएगा, या निस्क्री प्राय हो जाएगा, ठीक, अब यह देखिए सिच्छी का है, यह बच्चों को क्या कर रही है, पढ़ा रही है, अब यहाँ पर एक बच्चा यह है, जिसका पढ़ाई में ध्यानी यह बाहर दे रहा है, यह बच्ची क्य कबी-कभी हम रशनातमक K平ých Danil में देखते हैं और रशनातमक क चंचा है कि बच्चों से क्या करतेँ तरह तरह के सवाल करते हैं को जो भी चीजे फेस करते हैं उन्हीं से कनेक्ट कर के एं चीजों को पढ़ाते हैं जिससे क्या होताइर? रशनात में बुद्धी वाला होता है, तार्किक बुद्धी वाला होता है, लेकिन इसमें बच्चों के पूर्व के ग्यान से कोई मतलम नहीं होता है, जो है, सो है, जो पढ़ा दिये, बच्चा उसे पढ़ लिया, इसलिए ये क्या-क्या होता है कभी-कभी बच्चों के लिए पढ़ाई बहुत बोज बन जाता है बच्चे टेंशन में आ जाते हैं सिंपल सी बात है आप उन्हें बस रटा रहे हैं आप उन्हें बता दोगे कि ये ये चीज़ आप रटिए तो बच्चा निश्चीत रूप से एक समय के बाद वो परशान हो जाएगा और बच्चे ये ही कारण कि कई-कई बच्चे ऐसे होते हैं जो रट लेते हैं और कोई-कोई बच्चे परशान हो जाते हैं क्योंकि कोई बच्चे ऐसे होते हैं, जो रठने वाले नहीं होते हैं, उन्हें समझ कर पढ़ना, उन्हें खोच करके पढ़ना, या उन्हें प्रैक्टिकल लाइफ में देखना, या ऐसा कह सकते हैं, डेली लाइफ में जो चीजे होती हैं, उससे कनेक्ट करके पढ़ना बच् को लेके वह बहुत भूरा है जो बच्चा ज्यादा परेशंट लाता है आपका 90 परेशंट वाला बच्चे को एकदम अच्छे से समझा जाता है जब कि गलत बात है 90 परेशंट वाला बच्च लिख के लिए रचनात्मा गुद्धि वाला नहीं होगा वह जैसा रटा वैसा व हमारे समाज की कमजोरी है. संपूर समू सिच्छड, अब इसमें क्या होता है, टीचर क्या करता है, आप इधर ध्यान दीजेगा, कि सारे बच्चों को एक साथ बैठा देता है, समू सिच्छड में क्या होता है, कि बच्चे एक बच्चे पर ध्यान नी देता है, इसको कोई मतलम नी कि कौन सा बच्चा सीख रहा है, कौन सा बच्चा भूल रहा है, कौन याद कर रहा है, उसे कोई मतलम नी, बस वो बच्चों को ग्यान दे देता है, बच्चे ग्यान ग्रहन कर लेते हैं, यह समू में होता इसमें नहीं होती है, किसमें आपके banking model में निसकर्स क्या निकलता है, तो देखिएगा निसकर्स क्या निकलता है कि सिच्छा की banking अवधार्णा एक सिच्छर सैली के लिए पाउलो फ्रेयर द्वारा बनाई गई एक लक्षड़ा है, बिल्कुल पाउल Joshi Bank काईसा हो, माल लीजिए ये छात्र का जाहिए, मस्तिस्क है, और ये क्या है आपका उखिणा है, ये आपका जो सिच्का हाइ, वो क्या है जाहिए और ये teacher है आपका, बिल्कोu अपका क्या है teacher है तो ये एक piggy bank की तरह है कि ये बच्चों का जो मस्तिस्क होता हो पिगी बैंक की तरह होता है और जो सिक्का होता है वो ग्यान होता है और डालने वाला क्या होता है आपका सिच्छक होता है चली कोश्चन क्या है बैंकिंग मोडल के बारे मिनिम लिखित में सा कथन कौन सा सही नहीं है बताना इसका सबसे पहले पावलो फ्रेयर द्वारा उपयोग किया गया था ये सही है ज्यान का भंडार रखा जा था ये भी सही है हमसे क्या पूछा गया है सही कथन नहीं है तो इसमें आपका सही कथन कौन सा नहीं है आपका first और second option ये हो गया क्लियर हुआ चली इसके बार में कुछ important points देखते हैं बैंकिंग मॉडल की खोज मूल रूप से ब्राजील के दार्शनिक पावलो फ्रेयर ने अपनी 1960 में किताब थी pedagogy of the oppressed में किया था पूछा जा सकता है सवाल कि आपके बैंकिंग मॉडल का जो सिधान था वो किसके दुआरा और किस पुस्तक में किया गया तो याद रखिएगा किसके अनुसार आपके फ्रायर के अनुसार बैंकिंग क्या है बैंकिंग मॉडल के बारे में कुछ विसेस्ता है यह हम समझेंगे सिच्छक पढ़ाते हैं और छात्रों को पढ़ाया जाता है निश्चित रूप से सिच्छक सब कुछ जानते हैं और छात्र कुछ नहीं जानते छात्र वही जानेंगे जो सिच्छक उन्हें बताएगा एक्स्ट्रा उनको कोच भी चीजें नहीं पता होता है से पता होगा जब बच्चा तर्खी नहीं कर पाएगा? सिच्च वर र health की नहीं होते हैं, भिलकुल ये क्या होते हैं, निस्क्री होते हैं सिच्च वरchnya क्रते हैं, और छात्रों को सिच्च की कारवाही जानगर करें का फ्रम hostा है, आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि जब हम अपनी स्कूल में हुआ करते थे, तो कभी कोई ऐसे टीचर भी आप लोग ऐसे मिले होंगे, जो बस क्लास में आते थे, चलो, क्या पढ़ना था, मैं भी ये पढ़ना था, ठीक है, चलो, कुंजी निकालो, लिखो, क्या पढ़ाय थे कल, चलो, याद करो, तो ये क्य करता है, चात्रों को सिच्छक की कारवाही की माध्यम से कारे करने का भ्रहम होता है, चात्र को लगता है कि वो सीख रहा है, काम कर रहा है, वास्तों में वो क्या होता है, निस्क्री प्राय होता है, वो बस उतनी जान रहा है, उतनी ग्रहन कर रहा है, जितना सिच्छक उसको बता रहा है, अगर सहीं बता रहे है तो भी वो ग्रहन करेगा, गलत बता रहे है तो भी ग्रहन कर रहे है, तो यह क्या आपका एक प्रगार का यह सारी चीज़े नहीं होती है, बैंकिंग मॉडल में, तो एक प्रकार से यह निगेटिव भी है, बैंकिंग का धाड़ना में सिच्छा को संग्रह करने की गति विधी के रूप में माना जाता है, और अभ्यास किया जाता है, इस संग्रह कारे में छात्र संग्रह करता और इतना याद रखिएगा कि बैंकिंग मॉडल क्या है एक प्रकार का रटनत प्रणाली है यह रटने वाली एक प्रकार की विधी है इसमें बच्चा क्या करता है रटना इतना आप समझ जाएंगे तो कोश्चिन आपसे बन जाएगा छात्रों के लिए अनुमान कारवाही का दा अगर आप रट रहें तो आप बैंकिंग मॉडल में आजाएंगे, बैंकिंग मॉडल का सिंप्ली अर्थी है कि यह रटनी की पंधती से संबंधित है इतना भी जानेंगे तो आप लों कर लेंगे यह सारे points को आप चाहें तो notes कर सकते हैं, note कर सकते हैं या screenshot ले लीजे जानकारी संग्रह करता है, जो सीखने की प्रक्रिया में निस्क्री होता है, हमने देखा इसका नाम ही है बैंकिंग मॉडर, इसमें हम जानकारी को क्या करेंगे, एकत्र करेंगे, सभी अच्छे खातों की तरह चात्र सूचना एकत्र करते हैं, बिल्कुल जो खाते होते हैं बैंक करता है बिल्कूल इसका नाम है banking model बस इतना याद रखिएगा banking model के बारे में कि जिस प्रकार bank में हम चीजों को जमा करते हैं वैसे ही banking सीखने का जो banking model है उसमें हम ज्यान को जमा करते हैं उसके अलावा question कहीं से नहीं घुमाएगा इसका सिध्धान किस ने दिया पाउल कक्षा में देखेंगे आज के लिए इतना ही थैंक यू अब current efforts के तयारी होगी और भी आसान क्योंकि जितने भी विद्यार्थियों चाहें आप किसी भी coaching से क्यों नहों आप बिल्कुल निशुल को हमारे संस्था पर आकर पढ़ सकते हैं offline बिल्कुल free समय होगा शाम को पा के साथ आज ही हमारे website के carrier page पर विजिट करें अत्वा description box पर दिये गए लिंक पर क्लिक करें हमेशा आपके साथ team Koko